हेलो, आप सबका मेरे चैनल Spreading Law gyan में स्वागत और अभिनंदन है। मैं आज आपको एक इम्पॉर्टेंट प्रॉब्लम जो बिहार एपीपी उन्नीस सौ सत्तानवे में पूछी गई थी पूछ रही, अगर आपको इसका उत्तर पता है तो इनबॉक्स में जाकर टाइप करिए और नहीं पता है तो मेरी पूरी वीडियो वॉच कर लीजिए। अ ब के मकान में बिना उसकी अनुमति के प्रवेश किया। क्या कह रहा? अ ब के मकान में बिना उसकी अनुमति के प्रवेश किया। स जो ब की पत्नी है के निमंत्रण पर जारक्रम किया। स जो कि ब की पत्नी है के निमंत्रण पर उसके साथ जारक्रम किया। यहाँ अ ने क्या अपराध किया? क्या कह रहा है? अ ब के मकान में बिना ब की अनुमति के प्रवेश करता है। स जो ब की पत्नी है उसके निमंत्रण पर उसके साथ जारक्रम किया। यहाँ पे अ ने क्या अपराध किया? प्रस्तुत समस्या 497 आईपीसी और 442 जो आईपीसी पर आधारित है। मतलब क्या कह रहा है? चार सौ सत्तानवे आईपीसी और 442 आईपीसी पर यह प्रॉब्लम आधारित है। आइए देखिए चार सौ सत्तानवे क्या कहती है। जारक्रम एडल्टी को परिभाषित किया गया है। जारक्रम के अपराध के लिए निम्न तत्व साबित करना आवश्यक होता है। क्या? तो किसी व्यक्ति द्वारा किसी महिला के साथ मैथुन करना जो कि किसी अन्य व्यक्ति की पत्नी है या उसके विषय में यह जानता है या विश्वास करने का कारण रखता है कि वह किसी अन्य व्यक्ति की पत्नी है। क्या कह रहा है कि जो कोई किसी, जो किसी किसी व्यक्ति द्वारा किसी महिला के साथ मैथुन किया जाता है जिसका वह अन्य व्यक्ति की पत्नी होना जानता है या विश्वास करने का कारण रखता है या विश्वास करता है कि, कि वह किसी अन्य व्यक्ति की पत्नी है। दूसरा कहता है ऐसा मैथुन उस महिला के पति के सहमति और मौनानुकूलता के बिना होता। क्या है कि जारकम का अपराध आप जानते हैं कि जो महिला होती है उसके पति के विरुद्ध अपराध माना जाता है। तो कह रहा है कि ऐसा मैथुन जो महिला का पति है उसकी सहमत के बिना या मौनानुकूलता के बिना किया है। फिर तीसरा कहता है ऐसा जो मैथुन होता है वह बलात्संग के कोर्ट में नहीं आता हो। क्या कह रहा है कि किसी व्यक्ति द्वारा किसी महिला के साथ मैथुन करना जो कि किसी अन्य व्यक्ति की पत्नी है या जिसके विषय में यह विश्वास करता है या जानता है कि वह किसी अन्य व्यक्ति की पत्नी है, और ऐसा मैथुन उस इस महिला की पति की सहमति या मौनानुकूलता के बिना किया हो। और तीसरा कहता है ऐसा मैथुन बलात्संग की कोर्ट में नहीं आता हो। प्रस्तुत समस्या में अ ब के मकान में बिना अनुमति के प्रवेश करता है, स जो कि ब की पत्नी है उसके निमंत्रण पर उसके साथ जारक्रम करता है। जारक्रम के अपराध के लिए सर्वप्रथम यह आवश्यकता तो है कि अपराधी जानता है कि उसके साथ वह मैथुन कर रहा है, वह किसी अन्य व्यक्ति की पत्नी है। यहाँ अ को इस बात की जानकारी थी कि स जो कि ब की पत्नी है, जारकर्म के लिए दूसरा आवश्यकता तो है कि मैथुन उस महिला की जो पति है उसकी सहमत के बिना किया गया हो। यहाँ अ ब के, ब के मकान में बिना अनुमति के प्रवेश करता है। यद्यपि ब की पत्नी पत्नी स के बुलाने पर आता है, किंतु इस धारा में पत्नी की सहमति कोई महत्वपूर्ण महत्व नहीं रखती या महत्वपूर्ण उसका महत्व नहीं है। ती, तीसरा आवश्यकता है कि मैथुन बलात्संग की कोटि में न आता हो, चूँकि प्रस्तुत मामले में अ सा के साथ मैथुन उसकी सहमत से किया है, अतः वह बलात्संग की कोर्ट में नहीं आता है। प्रस्तुत समस्या में अजारक्रम का दोषी होगा, स किसी भी अपराध का की दोषी नहीं होगी, क्योंकि फोर नाइन्टी सेवन चार सौ सत्तानवे में यह उपबंधित है कि ऐसे मामले में पत्नी दुष्प्रेरक के रूप में दंडनीय नहीं हो, होगी। फिर जो है आ, क्या कह रहा कि प्रस्तुत इसके अतिरिक्त प्रस्तुत समस्या जो आ है वह चार सौ बयालीस में परिभाषित गृह अतिचार का अपराध किया है, क्योंकि गृह अतिचार के लिए आवश्यक है कि किसी निर्माण तंबू जलयान में प्रवेश कर, प्रवेश कर आपराधिक अतिचार किया जाए और धारा 441 में आपराधिक अतिचार को परिभाषित किया गया है कि अपराधी का आशय किसी संपत्ति में कोई अपराध करना या स्वामी को क्षति, भय, क्षोभ कारित करना होता है। क्या कह रहा है कि जो आ है उसने क्या किया है, तो 442 आईपीसी के तहत गृह अतिचार किया है। गृह अतिचार के लिए आवश्यक है कि किसी निर्माण तंबू जलयान में प्रवेश कर आपराधिक अतिचार किया है। आपराधिक अतिचार को 441 में परिभाषित किया गया है, जिसका आशय है कि अपराधी का आशय उस संपत्ति में कोई अपराध करना या स्वामी को क्षति, भय, क्षोभ कारित करना होता है। क्योंकि प्रस्तुत समस्या में अब बाकी घर में प्रवेश करता है और बाकी बाकी पत्नी की सहमति से उसके साथ मैथुन करता है, जो कि अपराध है, यद्यपि उसने गृह अतिचार करता है। अतः प्रस्तुत मामले में अगृह अतिचार और जारकम के अपराध का दोषी होगा। इस तरह मैंने आपको प्रॉब्लम बताई, प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताया। ऐसी अच्छी अच्छी प्रॉब्लम के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए। ठीक है, धन्यवाद। साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आपको तुरंत ही मिल जाए। ठीक है, धन्यवाद, थैंक यू.